नमस्कार दोस्तों, मैं दीनदयाल रामावत आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हम हमारे चैनल में रोज़ पशु की किसी न किसी समस्या के समाधान को लेके आते हैं। तो आज हम पशुओं की आम बीमारी जिसको आफरा, पेट फूल जाना, कई जगह अफारा या अडारा आना भी कहते हैं, उसके बारे में विस्तृत जानकारी आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। कई कारणों से पशु के पेट में गैस भर जाती है और वो गैस कई बार ज़्यादा तो कई बार कम रहती है। और ये जो गैस भर जाना है जिससे पशु का पेट फूल जाता है, इसे ही हम आफरा कहते हैं, जिसको अफारा भी कहते हैं। तो ये समस्या कई प्रकार के कारणों की वजह से होती है, जिन कारणों को हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये समस्या जब होती है तो कई बार हल्का अडारा या हल्का आफरा रहता है तो समस्या कम रहती है, लेकिन कई बार जब आफरा ज़्यादा आ जाता है तो ये बीमारी विकराल रूप ले लेती है। और साथ ही एक बात और विशेष मैं आपको बताऊं कि पशुओं में जो मृत्यु होती है, यानी मृत्यु दर जो है वो पशुओं की पाँच परसेंट मृत्यु दर इस आफरा नामक बीमारी से होती है, जो कि एक आम बीमारी है, लेकिन कई बार जब विकराल रूप ले लेती है तो पशु की जान भी ले लेती है। साथियों, आफरे में जो पेट में यानी पशु के रूमन में जो गैसेस बनती है वो गैस अमोनिया, कार्बन डाइऑक्साइड या मीथेन नामक गैसें भरती है। ये गैस जब कम होती है तो नॉर्मली इलाज से ठीक हो जाती है, और जब ये गैसें ज़्यादा होती है तो पशु के कई बार पेट दर्द के लक्षण भी आते हैं, पशु बेचैन होकर के बैठता उठता है और लातें पटकता है। जब ये समस्या ज़्यादा होती है तो छाती पे वजन पड़ता है, यानी डायफ्राम पे जोर पड़ता है और पशु को सांस लेने में तकलीफ होती है। और इसमें आखिर में जो मौत होती है पशु की, वो सांस लेने में तकलीफ की वजह से ही मौत होती है। साथियों, आफरे बीमारी के बारे में पूरी जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे। तो शुरुआत में हम इसके कारणों के बारे में आपको जानकारी दे दें। मुख्य जो कारण है वो है ज़्यादा मात्रा में हरा चारा, सूखा चारा या बांटा कई बार पशुपालक ज़्यादा दे देते हैं पशु को, या कई बार पशु अपने आप ज़्यादा खा लेता है। मान लीजिए खूंटे से बंधा हुआ है और खुल गया है तो वो अपने आप जाकर के ज़्यादा खा लेगा, ये भी आफरे का कारण है। इसके अलावा दूसरा जो कारण है, बरसात के दिनों में जब पशु चरने जाता है और कच्चा चारा खा लेता है तो कच्चे चारे की वजह से भी आफरा आ जाता है। और साथियों, पशु के पीने का जो पानी है वो सही ना हो, दूषित हो या गंदा पानी पी लेता है पशु, तो उसकी वजह से भी आफरा आ जाता है। इसके अलावा कई बार पशुपालक क्या करते हैं, खान पान में तुरंत बदलाव कर देते हैं, जैसे चारा चेंज किया या मान लो बांटा चेंज किया, तो बांटे में जो बदलाव करते हैं ना एकदम से, तो उसकी वजह से भी आफरे की शिकायत हो जाती है। और इसके अलावा साथियों, पेट के जो परजीवी होते हैं, जिसका हमने पिछले वीडियो में बताया था, तो पेट के परजीवियों की वजह से भी पशु को आफरा हो सकता है। और लास्ट कारण जो आफरे का है वो है एक हर्निया नाम की बीमारी होती है, जिसमें पेट खिसकना भी कहते हैं, उस बीमारी में भी पशु को आफरा रहता है। तो साथियों, ये सभी कारण आफरे के हैं जो हमने आपको बताए हैं। तो ये सब जो कारण है उनमें ही इसका उपचार भी छुपा हुआ है। तो आइए आगे उपचार की तरफ रुख करते हैं। साथियों, जब आफरे की शिकायत कम होती है उस समय पशुपालक घर पे ही उसका इलाज करके उसको ठीक कर सकता है। लेकिन जब ज़्यादा तकलीफ होती है, पशु चिकित्सक को बुलाया जाता है, तो अगर पशु चिकित्सक के आने में देरी हो रही है तो उस समय भी हमारा ये जो घरेलू इलाज जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो भी कर सकते हैं। साथियों, पिछले कुछ वीडियोज़ में हमें हमारे पशुपालक भाइयों ने वीडियो क्लिप्स भेजी है और इस आफरे की समस्या को भी हमने एक हमारे पशुपालक भाई जो नावद तोशना से हैं, रुग्गा राम जी गोठवाल, उन्होंने जो वीडियो क्लिप भेजी थी उनसे हमें प्रेरणा मिली कि हम आपको आफरे के इलाज के बारे में पूरी विस्तृत जानकारी दें। तो पूरा इलाज हम जानने से पहले एक बार इनकी क्लिप की तरफ भी नज़र डालते हैं। तो आइए देखते हैं।
राम राम सा। मारे भैंस का डरो आवे है। चार दिन उनका करे उतर जावे करे आ जावे। चले नहीं पोटो कौन करे गोबर नहीं करे। आज दिन के दो बोक मींगना करिया। और साढ़े तीन महीना गाभण है तेरह चौदह महीना की ब्यायोड़ी होगी। डॉक्टर साहब एक काम करो थे माने कोई देसी इलाज है तो बताओ। देखो डॉक्टर ने तो बुलावा तो पैसा लागे सावटा गरीब आदमी पूर्व को नहीं और देसी इलाज बताओ जो मैं घर बैठा ही कर दिया।
साथियों, इस वीडियो में रुग्गा राम जी ने हमें बताया है कि उनकी भैंस के भी आफरे की शिकायत है, लगातार तीन चार दिन से चल रही है और साथ में कब्जी की भी शिकायत है। तो साथियों, आफरे की जब शिकायत होती है तो साथ में कब्जी की शिकायत भी हो जाती है। जब पेट में गैस भरती है तो आंतों में भी थोड़ा सा सिकुड़न होता है और कब्जी हो जाती है। तो हमें कब्जी का इलाज भी इस आफरे के साथ साथ ही देना होगा ताकि कब्जी भी ना रहे। तो साथियों, उपचार की तरफ हम बढ़ते हैं। तो उपचार में पहला काम तो आप ये करें कि अगर पशु को ज़्यादा आफरा है तो उसे बैठने ना दें, उसे घुमाएं, खड़ा रखें और घुमाएं। और इसके साथ साथ उसके मुंह में आप जो आक होता है उसकी लकड़ी या कोई भी लकड़ी मुंह में चबाएं या जीभ पे रगड़ें, या कई बार लकड़ी को हम जीभ पे डाल करके पीछे बांध भी सकते हैं ताकि पशु मुंह खुला रखे, जिससे मुंह खुला रखने से भी उसकी गैस लगातार बाहर निकलती रहेगी और जो पेट में जो गैस है, रूमन में जो गैस है वो कम होती रहेगी। दूसरा जो हमें इलाज करना है वो करना है कि मिट्टी का तेल, जिसको हम केरोसिन बोलते हैं, केरोसिन कपड़े पे लगा करके या सीधा ही आप नाक पे डाल दें, यानी कि पशु को सूंघाएं, तो केरोसिन की सुगंध से भी, जो केरोसिन है वो कार्बोनेटिव होता है और उसकी सुगंध से ही पेट की जो गैस है वो कम होगी। तीसरा जो हमें इलाज करना है वो महत्वपूर्ण इलाज है जो हमें पेट में देना है, उसके लिए तीन चीज़ों की आवश्यकता होगी, ये आप नोट कर लें साथियों। उसमें से जो पहली चीज़ है वो है तारपीन का तेल, जो हमें सिर्फ 50 एम एल लेना है। दूसरी जो चीज़ है वो है सरसों का तेल, जो आधा लीटर यानी 500 एम एल हमें एक खुराक में लेना है। तीसरी जो चीज़ है वो है हींग। हींग परजीवियों का नाश करने वाली है, तो तीसरी चीज़ हींग है जो हमें 50 ग्राम लेनी है। तो साथियों इन तीनों को हम मिक्सअप करके पानी में मिला करके आवश्यकता अनुसार पानी मिला लें और पशु को पिला दें। पिलाते समय भी जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जीभ को खुला रखें ताकि किसी भी प्रकार की ड्रेंचिंग की यानी फेफड़ों में पानी जाने की समस्या ना हो। तो ये इलाज हम इसके लिए कर सकते हैं। तो साथियों हमने जो इलाज बताया है ये सब प्रारंभिक इलाज है, डॉक्टर के पहुंचने से पहले का इलाज है। अगर ज़्यादा तकलीफ हुई है तो हमें पशु चिकित्सक की सलाह लेना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि ये भी एक जानलेवा बीमारी है। साथियों ऐसे कई काम हैं, ऐसे कई रख रखाव है जो अगर पशुपालक भाई रखें तो अपने पशु को आफरे की शिकायत नहीं होगी। उनमें से जो पहला मैं आपको बता रहा हूँ कि जो हरा चारा या सूखा चारा हम दे रहे हैं उसकी मात्रा को सीमित रखें। कई बार ज़्यादा मिल गया ज़्यादा दे दिया, कई बार कम दे दिया, ऐसा ना करें, सीमित मात्रा रखें और जो रेगुलर नियमित जो मात्रा देते आए हैं वही मात्रा को आप आगे रखें। उसी प्रकार से हम है कि दाना और बांटा दे रहे हैं तो वो भी सीमित रखें और उसमें भी अगर हमें बदलाव करना है तो बदलाव को धीरे धीरे करें। जैसे अगर दूसरा जो नया हम बांटा शुरू कर रहे हैं उसको पहले दिन 200 ग्राम दें पुराने वाले के साथ, दूसरे दिन 400 ग्राम दें, तो उस प्रकार से पशु को दें ताकि उसका पेट उस हिसाब से ढल जाए। तीसरी जो बात आपको ध्यान रखने की वो है कि साफ पानी पिलाएं, दूषित पानी बिल्कुल भी ना पिलाएं। और जो हरी घास हम दे रहे हैं, हरा चारा जो हम पशु को देते हैं, उस समय भी ध्यान रखेंगे चारे को काट करके तुरंत ना दें, चारे को घंटा दो घंटा के लिए पड़ा रहने दें काटने के बाद और उसके बाद खिलाएं ताकि आफरे की शिकायत नहीं होगी। और लास्ट में जो है वो हरा चारा कई बार पशु अपने आप खा लेता है, वो भी कच्चा, तो कच्चा चारा जहाँ तक संभव हो ना खाने दें, ताकि इन सब बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे, हमारे पशुपालक भाई ध्यान रखेंगे, तो उनको आफरे की शिकायत कभी नहीं होगी। और आफरा नहीं होगा तो पशु के स्वास्थ्य में भी बिल्कुल सुधार रहेगा, किसी भी प्रकार का खतरा नहीं रहेगा। साथियों आज आफरा बीमारी के बारे में हमने आपको बताया है, तो आशा है आप सभी को पसंद आई है जानकारी और सभी पशुपालक भाइयों के लिए ये जानकारी फायदेमंद भी होगी। तो साथियों हम पशुओं में जो रख रखाव रख रहे हैं, कई बार पशुपालक की गलती की वजह से भी पशु बीमार होता है। तो मैं बार बार अपने वीडियो में ये बातें क्यों बता रहा हूँ, ताकि आप जागरूक हों, सभी पशुपालक भाइयों को ये पता रहे कि ऐसा काम ना करें जिससे हमारा पशु बीमार हो। उसके बावजूद अगर पशु बीमार हो भी जाता है तो आप हमें सूचित करें वीडियो के माध्यम से। हमने जो आपको नीचे व्हाट्सएप नंबर दिए हैं उसमें वीडियो बना के भेजें, हम आपको तुरंत उसका देसी यानी घरेलू समाधान आपको पहुंचाएंगे। और आपके माध्यम से हमारे जो भी दर्शक यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं उन तक भी हम उस समस्या का समाधान पहुंचाएंगे, ताकि किसी भी पशुपालक भाई के, कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी पशु स्वस्थ रहें, कई बार समस्या हो भी जाती है, तो अगर तकलीफ हो भी जाए तो उस बीमारी से संबंधित हमारा वीडियो हमारे चैनल D.D RAMAWAT पे खोजें और देख करके उसका इलाज कर लें। तो आप घर बैठे ही अपने पशु का घरेलू इलाज कर सकते हैं। साथियों, घरेलू इलाज प्रारंभिक अवस्था में बहुत ही कारगर होता है, तो सभी पशुपालक भाइयों को हर बीमारी का घरेलू इलाज भी आना चाहिए, ताकि छोटी मोटी समस्याओं के लिए हमें इधर उधर भागना ना पड़े। तो साथियों, आपके भी नज़दीक या किसी भी पशु की कोई समस्या है तो उसकी वीडियो क्लिप बनाएं और हमें भेजें, और नीचे जो व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं उन पे आप भेज दें, उससे संबंधित जो भी हमारी जानकारी होगी वो हम आप तक पहुंचाएंगे। तो साथियों, कैसा लगा आपको ये वीडियो, इसे लाइक ज़रूर करें और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि पशुओं से संबंधित सभी जानकारियां आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।